Fibe personal loan, क्या आप यहाँ से लोन लेने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं? अगर आप लोन लेते हो तो कितना ज़्यादा आपसे यहाँ पर लेट पेमेंट फी लग सकता है और ये प्लेटफॉर्म सेफ है या नहीं, हम जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। Hey everyone, welcome back and this is Rahul from Tricky Mart. Fibe personal loan की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ये फॉर्मरली अर्ली सैलरी के नाम से भी जाना जाता था। That means कि पहले इसे अर्ली सैलरी के नाम से ही जाना जाता था। एंड ये प्लेटफॉर्म ऑफर्ड बाय है social worth technology private limited. जैसा कि हम बोल रहे हैं Fibe personal loan, तो ये एक लोन प्रोवाइडिंग प्लेटफॉर्म है। फाइव या तो फिर अर्ली सैलरी सिंस दो हज़ार सोलह से प्ले स्टोर पर अवेलेबल थी एंड अभी भी ये चल रही है। अब तक इस प्लेटफॉर्म के टेन मिलियन प्लस डाउनलोड्स हो चुके हैं विथ फोर पॉइंट फाइव की स्टार रेटिंग के साथ। फाइव या फिर अर्ली सैलरी की प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की बात करें तो यहाँ पर आपको ये तीन टाइप की सर्विसेज देती हैं। पहला है short term cash instant cash loan, इसके अलावा लॉन्ग टर्म पर्सनल लोन, इसके अलावा बाय now पे लेटर वाली सर्विसेज भी ये प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करती है। इसके बाद हम जानते हैं कि क्या ये प्लेटफॉर्म सेफ एंड सिक्योर है। अब आप खुद ही सोच लो कि किसी भी लोन प्रोवाइडिंग प्लेटफॉर्म्स को हम सेफ एंड सिक्योर कैसे कंसीडर करते हैं। अगर वो कंपनी आर बी आई अप्रूव्ड है या फिर आर बी आई के एन बी एफ सी के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं, क्या ये आर बी आई के गाइडलाइंस को फॉलो करती है या नहीं, यही सारे पॉइंट्स हमें क्लैरिटी देती है कि हाँ ये प्लेटफॉर्म सेफ है या नहीं।
तो friends
Early salary services private limited R B I के अंडर एन बी एफ सी registered एक कंपनी है। इसके अलावा इनके जो लैंडिंग पार्टनर्स हैं वो भी आर बी आई के under N B F C registered company है, like Aditya Birla finance company, इसके अलावा H D B finance corporation and इसके अलावा और भी बहुत सारे इनके लैंडिंग पार्टनर्स हैं जो कि सारे के सारे R B I approved N B F C registered company है। तो यहाँ पर ये हमें R B I registered company देखने को मिले, that's why हम इसे सेफ एंड सिक्योर बोल सकते हैं। लेकिन कुछ और पॉइंट्स भी है जो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा। लाइक like, जब भी आप इस प्लेटफॉर्म या फिर इस टाइप के जो भी प्लेटफॉर्म से आप लोन लेने जाते हो ना, तो यहाँ पर आपको ये बहुत सारे एक्सेस मांगता है आपके फ़ोन का। लाइक आपका कैमरा एक्सेस मांगता है ये बोल के कि आपको के वाई सी करवाते समय जरूरत पड़ेगी, आपका स्टोरेज का एक्सेस मांगता है, आपके कॉन्टैक्ट्स का एक्सेस मांगता है, आपके कॉल लॉग्स का एक्सेस मांगता है, आपकी लोकेशंस का एक्सेस मांगता है एंड इस प्रकार के और भी छोटे छोटे एक्सेस मांगता है ये प्लेटफॉर्म। अगर देखा जाए तो ज़्यादातर लोन प्रोवाइडिंग प्लेटफॉर्म तो ये एक्सेस आपसे मांगती ही है। सो यहाँ पर अगर हम देखें तो आर बी आई रजिस्टर्ड कंपनीज ना आपके डाटा को क्लाउड में सेव नहीं रखती है। अब यहाँ सर होता क्या है कि इन फ्यूचर अगर आप इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दोगे ना तो फ्रेंड्स ये आपकी एक्सेस और ज़्यादा ले नहीं पाएगी या फिर सारा का सारा डिटेल्स जो है वहाँ से हट जाता है एक्सेप्ट आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स या फिर जो भी आपने प्रोवाइड किया। अगर देखा जाए तो जी हाँ, अर्ली सैलरी या फिर Fibe safe and secure platform है। फाइव पर अगर आपको लोन लेना है तो इसके लिए आपको एलिजिबल होना पड़ेगा और एलिजिबल क्राइटेरिया की अगर बात करें तो इक्कीस प्लस आपकी एज होनी चाहिए। इसके अलावा आप एक सैलरीड पर्सन होना चाहिए। अगर आप सैलरीड हैं तो इतना ही काफ़ी नहीं होगा, आपकी monthly income fifteen thousand plus होना चाहिए, तभी जाकर आप यहाँ पर एलिजिबल हो पाओगे for that personal loan.
इसके अलावा आप यहाँ पर आठ हज़ार रुपये से लेकर के फाइव लाख रुपीज़ तक का आप पर्सनल लोन अवाइल कर सकते हो। लेकिन मैटर करता है कि आप कैपेबल हो या नहीं। आप कैपेबिलिटीज़ आपके बैंक ट्रांजैक्शन से मालूम पड़ता है, आपके सिविल स्कोर से मालूम पड़ता है। इवन यहाँ पर ये कंपनी आपको अच्छा खासा टेन्योर भी दे देती है, तीन महीने से लेकर के चौबीस महीने तक का। तो ये सारी थी फैसिलिटीज़ जो आपको मिल रही है। अब हम जानते हैं इनके चार्जेस के बारे में, जो कि आपको ये चार्ज करेंगे, जिससे ये पैसा कमाते हैं या फिर वो इनका प्रॉफिट रहता है। तो यहाँ पर ये आपसे चार्ज करती हैं annual interest rate on your loan twenty four percent, वो भी रिड्यूसिंग चौबीस परसेंट का लोन लेती है। देखिए, रिड्यूसिंग एंड फ्लैट दो टाइप के आप पर इंटरेस्ट लगता है जब भी आप लोन लेते हो। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो चौबीस परसेंट बहुत ज़्यादा नहीं है। एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, flat twelve percent interest and reducing twenty percent interest almost दोनों बराबर है। तो यहाँ पर एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना रखी है flat interest rate and reducing interest rate के ऊपर। वीडियो के आई बटन पर मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये आपसे एनुअल परसेंटेज रेट भी चार्ज करता है, जो कि ओवरऑल सारे चार्जेस का कॉम्बिनेशन होता है। सोलह परसेंट से लेकर के सोलह पॉइंट सेवन फाइव परसेंट से लेकर के चौहत्तर परसेंटेज तक का आपका एनुअल परसेंटेज रेट या फिर ए पी आर हो सकता है। अभी ए पी आर क्या होता है, तो यहाँ पर कुछ सर्टेन फीस होता है, इसके अलावा कुछ ब्रोकर्स के जो फीस होते हैं वो सारा कॉम्बाइंड होकर जो भी पैसा निकलता है, जो भी परसेंटेज निकलता है, उसे ए पी आर बोला जाता है, सर्टेन फीस बोला जाता है, आपका इंटरेस्ट रेट एंड जो भी प्रोसेसिंग फीस वगैरह है। यहाँ पर अगर हम प्रोसेसिंग फीस की बात करें तो ये यहाँ पर आपको अप टू थ्री परसेंटेज तक का प्रोसेसिंग फ़ी चार्ज करता है। ये प्रोसेसिंग फ़ी क्या होता है, जब भी आप लोन लेते हो यहाँ से आपको प्रोसेसिंग फ़ी आपको लोन देने से पहले ये काट लेते हैं एंड अगेन ये इनका अपना एक इनकम होता है। इसके साथ अगर आप टाइम पर पे नहीं करते हो, that means कि अगर बाउंस होता है तो हर एक बाउंस पर आपसे ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज लेते हैं plus eighteen percent G S T. अगर आप लेट पे पेमेंट करते हो तो लेट पेमेंट फी भी आपको यहाँ पर अलग से लगता है, that is minimum five hundred rupees और three percent of that due loan. इनमें से जो भी हायर होगा वो आपको as a late payment fee charge करेंगे। इसके अलावा एक और चार्जेस है, that is e mandate rejection charges. अगर आपका ई मैंडेट रिजेक्ट हो जाता है तो इसके लिए भी आपसे ये चार्ज करेंगे ढाई सौ रुपये। सो जब आपका ई मैंडेट हो रहा हो तो आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देने होते हैं। इन सब के अलावा एक प्लस पॉइंट ये है कि अगर आप इस लोन को क्लोज करना चाहते हो इंस्टेंट, तो आपको यहाँ पर किसी टाइप का कोई भी प्री क्लोजर चार्जेस नहीं देना होता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो हमने सारे के सारे points regarding that platform cover कर लिए हैं। आशा करता हूं फ्रेंड्स कि आपको वीडियो यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। बट इन फ्यूचर अगर आप इस प्लेटफॉर्म को यूज करके थक चुके हैं एंड अब जो है यहाँ से आप एग्जिट या फिर दूर रहना चाहते हैं, ना ही आपको मल्टीपल कॉल्स आए और ना ही आपको मैसेजेस आए और ना ही आपको ऑफर्स आए, अगर आप ये सारे पॉइंट्स चाहते हैं तो इसके लिए आपको ना अपना Fibe लोन क्लोज करना होगा। तो इसके ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, आई बटन पर लिंक है, आप जाकर देख सकते हो या फिर एंड स्क्रीन में अभी आपको मिल जाएगा। आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको वीडियो यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thanks for watching this video. जय हिंद।